Hello friends, welcome back to my channel. आज आपके साथ में एकदम नए नाश्ते की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आप चाहें तो इसे लंच बॉक्स में पैक कर सकते हैं, चाहें तो आप इसे अपने घर पर ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं। सॉफ्ट, टेस्टी, काफ़ी सारी Vegetables के साथ में एकदम हेल्दी ब्रेकफास्ट है। कम तेल में बनने वाली सबसे आसान रेसिपी है ये, तो आप इसे अपने घर पर ज़रूर ट्राई करना। तो चलिए फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने एक बाउल लिया है, इसमें हमने लिया है एक कप यानी कि 200 ग्राम बेसन। नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, साथ में ही हम डालेंगे one third spoon red chilli powder और वन फोर्थ स्पून हल्दी पाउडर। साथ में वन थर्ड स्पून आपको लेना है Ajwain, हाथों में इस तरीके से रब करके डाल देना, इससे अच्छा फ्लेवर आता है। और यहाँ पर आपको चाहिए इसे सॉफ्ट करने के लिए दही, दो चम्मच भर के आपको दही लेना है। कोई भी आपको इसमें Eno Soda कुछ नहीं मिलाना है। दही फ्रेश या हल्का सा खट्टा हो तो भी चलेगा। थोड़ा सा पानी डाल देना। सिंपल पहले आप इसे मिक्स करना, इसमें ना लम्स नहीं होने चाहिए और एकदम से आपको इसे पतला भी नहीं करना है, तो पानी भी एक साथ ज़्यादा नहीं डालना है। विस्क से कर सकते हो और चाहे तो सिंपली आप फोक या स्पून से भी इसको अच्छे से मिक्स कर सकते हो। तो थोड़ा सा पानी हम इसमें और ऐड करेंगे और वापस से इसको हम मिक्स करेंगे अच्छे से। इसे ना मिक्स करते हुए ना आपको बीट भी अच्छे से करना है ताकि ना ये अच्छे से बेसन फूल जाएगा। तो इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, ठीक है अभी। और यहाँ पर हमने कुछ Vegetables हैं, शिमला मिर्च, टमाटर, पत्ता गोभी, हरा धनिया, हरी मिर्च और ये गाजर। सब्जियों को हमने पतला पतला लंबाई में हल्का सा कट कर लिया है। इस तरीके से टमाटर के बीज हमने निकाल दिए हैं और ये सभी चीज़ें हम इसमें डाल देते हैं। यदि आप अनियन खाते हैं तो फिर आप इसमें अनियन भी कट करके डाल सकते हैं। तो यहाँ पर पहले इन चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सब्जियों में ना पानी रहता है तो इसीलिए हमने इसमें पानी ऐड नहीं किया है। अभी भी ये थिक है, तो थोड़ा सा पानी हम इसमें ऐड करेंगे। बाकी हम इसको पाँच मिनट के लिए छोड़ेंगे ना, तब बाद में हम इसकी कंसिस्टेंसी को भी चेक करेंगे। तो पहले थोड़ा सा पानी मिला के इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये इस तरीके से तैयार हो गया है। अभी हम इसको पाँच मिनट के लिए रेस्ट पर रखेंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाएगा। यदि आपको लगता है ठीक है, थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हो, थोड़ा सा पतला हो जाए तो बेसन ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पर तवे पर हम डालेंगे हल्का सा ऑयल और इसे अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। उसके बाद में यहाँ पर आपको इस तरीके से लेना है और ये इस तरीके से तवे पर डाल देना है। आपको इसे फैलाने की ज़रूरत नहीं होती है, हल्का सा टैप कर देना बस, अपने आप ही ये बनता है। तो यहाँ पर हम छोटे साइज़ में बना रहे हैं ये, और ये इस तरीके से तवे पर जितने एक बार में आ जाएं आप उतने बना सकते हैं। आप इससे भी छोटे साइज़ के बना सकते हैं, थोड़े से आप चाहें तो पूरा एक बना सकते हैं, जैसे उत्पम बनाते हैं ना वैसे। डालने के बाद में आप इसे ढक देना, फ्लेम को रखना मीडियम टू लो, और जैसे ऊपर से हल्का सा ड्राई हो जाए और आप इसे हटा के इस तरीके से चेक कर लेना एक साइड से सिका है नहीं, बट ये हो गया है। अब यहाँ पर ना जब हम बैटर डालते हैं थोड़ा सा चिपक जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। आप इसे इस तरीके से अलग कर सकते हो ताकि आप इसे आसानी से पलट सकते हो। तो यहाँ पर ये हमने इसे पलट दिया है। इसी तरीके से ये दूसरा और ये तीसरा भी हम पलट देंगे। बहुत आराम से बन जाते हैं, सिंपल है, इजी है, हेल्दी भी है और टेस्टी भी है। अब हमें इसमें ऑयल लगाने की ज़रूरत नहीं है, ये अपने आप से ही कम ऑयल में बनता है। तो यहाँ पर ये देखिए दूसरी साइड से भी अच्छे से सिक गया है। यदि आपको इसके लेयर्स ज़्यादा क्रिस्पी चाहिए तो आप बेसन में थोड़ा सा चावल का आटा भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये दोनों ही साइड से अच्छे से सिक कर तैयार हो गए, अच्छे से इसका कलर आ गया है। तो ऐसे ही हम और भी बनाकर तैयार कर लेंगे। अब देखिए सेकंड टाइम जब मैं इसमें डालूंगी ना तवे पर, तो हमें इसमें ऑयल लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो बहुत ही कम तेल में अच्छा नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है। यहाँ पर सब्जियाँ ना आप अपने हिसाब से थोड़ी कम ज़्यादा भी कर सकते हैं और अपने हिसाब से आप इसमें सब्जियाँ हैं जिससे कि बीन्स भी इसमें आप बारीक कट करके डाल सकते हो, आप इसमें अनियन डाल सकते हो, जो भी आपको पसंद हो अपने हिसाब से कर सकते हो। आप चाहें तो इसमें फूल गोभी को भी कद्दूकस करके डाल सकते हो, वो भी अच्छी लगती है। तो यहाँ पर ये हमारा सेकंड बैच भी सिक कर तैयार हो रहा है। सर्व कर लेते हैं। आपके पास में हरे धनिया की चटनी है तो ठीक है, नहीं तो आप इसे टमाटो केचप के साथ में भी सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ ही तैयार हो गया है हमारा बेसन का झटपट से बनने वाला नाश्ता। आप इसे लंच बॉक्स में बना सकते हैं, चाहे तो आप इसे ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं और बिना किसी इनो किसी सोडा के एकदम परफेक्ट और सॉफ्ट बनता है। इसे हमने इतना थिक रखा है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है कि अंदर से कच्चा रह जाता है। मैं आपको इसे तोड़ के दिखाती हूँ। तो ये देखिए एकदम से परफेक्ट और हेल्दी ब्रेकफास्ट है। आप इसे अपने घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा। पसंद आए तो लाइक शेयर और कमेंट करना मत भूलना। Thank you.